चेहरे पर इस मुस्कान के पीछे ना जाने कितनी तकलीफ, कितने दर्द और कितने गम छिपे हैं। यकीन मानिया, 95 साल के इस बुज़र कदम सिंग के कहानी आपको भावुक कर देगी। कदम सिंग मूल रूप से यूपी के बागपत के रहने वाले हैं। और इन दिनों दिल्ली के मंडी हाउस के अबुल फजल रोड पर 10-10 रुपे में मुमफली के पैकेट बेच कर अपना गुजर बसर करते हैं। इसके लिए कितनी महनत करते हैं। उसे जानकर कोई भी पत्थर दिल इनसान पिखल जाएगा। जी हाँ, यहाँ मुमफली बेचने के लिए ये बुजर्ग 18 किलोमेटर पैदल चल कर किशन गंज जाते हैं। फिर दुपहर में लोडते हैं, शाम तक मुमफली बेच कर 500 रुपे कमा लेते हैं। महिने में जो थोड़ा बहुत बचता है, उसे बच्चों के लिए घर बेच देते हैं। कदम सिंग की कहानी ABP News की पत्रकार अजातिका सिंग के जरिये सामने आई है। उन्होंने इस वीडियो को अपने ट्विटर एकाउंट पर पोस्ट किया है। बाग पर से हैं। उम्र क्या है आपकी। उम्र है मेरी 95 पत्चान में। 95 बाप रे। तो अब ये मुफलियां कहां से लाते हैं बेचने के लिए। जड़िया गंट से किशन गंट से और आप अभी हैं। मंडी हाउस। कितना दूर पर कैसे जाते हैं। रेल में जाओन हो बजे। ट्रेन से जाते हैं। हाँ, मुंगे तावा है तीन बजे रेल। तीन बजे ट्रेन आती है। कितनी किलोमेटर पैदल चलके आते हैं। किशन गंट से आप यहां तत पैदल आते हैं। अरे बापर है, पठ्री के खते हैं। अजातिका सिंग ने लोगों से अपील की है कि अगर सेंट्रल दिल्ली में है तो बाबा से मुफले का पाकेज जरूर खरीदे ताकि बाबा की थोड़ी सी मदद हो सकी हाला कि ऐसा नहीं है कि बुजूर का परिवार नहीं कदम सिंग बताते हैं कि परिवार में बेटा है बहु है और पोती भी है ऐसे में सवाल ये कि क्या बेजे को बुजूर क पिता की कोई फिकर नहीं Bureau Report Napd 보니까